नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ।
नब्बे के दशक में हर एक्टर की ख्वाहिश होती थी कि वो एक बार अमिताभ बच्चन के साथ जरूर काम करें। न्यू कमर एक्टर्स का मानना था कि इससे उनके करियर में ग्रोथ देखने को मिलेगी। वहीं दूसरी तरफ फिल्म खुदा गवाह में बिग बी चाहते थे कि श्रीदेवी उनके साथ स्क्रीन शेयर करें। हालांकि श्रीदेवी इसके लिए तैयार नहीं थी। वो फिल्म में साइड कैरेक्टर प्ले नहीं करना चाहती थी। वो महिला केंद्रित फिल्मों का हिस्सा बनना चाहती थी। ऐसे में उन्हें फिल्म के लिए राजी करने के लिए बिग बी ने फूलों की बारिश कराई थी। Sridevi the eternal screen goddess book में दिवंगत कोरियोग्राफर सरोज खान ने इस किस्से का खुलासा किया था। सरोज खान का कहना था, हम एक गाने की शूटिंग कर रहे थे, तभी एक ट्रक आया और उसके पास श्रीदेवी को खड़ा कर दिया गया। फिर कैरियर झुकाकर उन पर गुलाब के फूल बरसाए गए। यह काफ़ी खूबसूरत सीन था। यह चीज़ें श्रीदेवी को भी पसंद आई थी, लेकिन उनका मानना था कि उनके हिसाब से यह भी कम था। फिर उन्होंने फिल्म में काम करने के लिए शर्त रखी। शर्त के मुताबिक इस फिल्म में वो बिग बी के साथ डबल रोल में दिखेंगी। डायरेक्टर मनोज देसाई और मुकुल आनंद इस शर्त के आगे हार गए और श्रीदेवी को बिग बी के साथ कास्ट कर लिया। यह फिल्म दोनों के करियर की बड़ी हिट साबित हुई। फिल्म में श्रीदेवी ने बेनजीर और मेहंदी नाम की लड़की का रोल प्ले किया था। खुदा गवाह से पहले रमेश सिप्पी ने अपनी फिल्म राम की सीता श्याम की गीता में भी श्रीदेवी और अमिताभ बच्चन को साइन किया था, जिसमें दोनों का डबल रोल था।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।